रोही शर्मा को 30-20 मेच में चौका लगाने के बाद कमर की मास बेशों में खिचाव आने के जलते मैदान छोड़ कर बहा जाना पड़ा वो खेलने की कंडिशन में नहीं थे और दूसरे ही ओर में वो रिटायर्ट हड हो गए रोही शर्मा की इस इंजरी को लेकर अब कोच राहूर द्रेविट के लिए भी परिशानिया खड़ी हो गई है रोही शर्मा की इंजरी कितने दिनों तक रहती है ये देखने वाली बात होगी लेकिन वो अगले मेश में खेलेंगे या नहीं फीजियो का बयान सामने आने के बाद ही ये मालूम होगा कि रोही शर्मा फिट है या नहीं फैंस भी चाहते हैं कि रोही शर्मा जल्दी ठीक हो जाए और अगले T20 में कपतान ही करते हुई दीखे उमीद करते हैं कि रोही शर्मा जल्दी ठीक होकर अगले मेश में वापसी करेंगे